Hello friends, welcome to my channel champ vs mech में आपका स्वागत है। मैं हूं harshsharma और आज मैं आपको बताऊंगा Thermodynamics system और उसके टाइप्स के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं Thermodynamics system से। देखिए, Thermodynamics system होता क्या है एक्चुअल में। कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी जगह जिसके ऊपर हमें स्टडी करनी हो, जिसके ऊपर हमें स्टडी करनी हो, तो उसका हम कहते हैं क्या, सिस्टम। उसको हम क्या कहते हैं, सिस्टम। एग्जाम्पल देके आपको बताता हूँ कि कैसा होता है सिस्टम। देखिए, मैं कह सकता हूँ कि कोई भी रूम है, ये एक रूम है, इस रूम में आप लोग बै-, ये आपका रूम है, ठीक है ना। इस रूम के, ये रूम किस में होगा, किसी घर में होगा, ये घर में होगा। तो इस घर के लिए ये क्या हो गया, ये घर के लिए ये रूम जो है हो गया सिस्टम आपका, ठीक है ना। ये घर की, अ, घर जो है, घर क्या हो गया, ये हो गया मान लीजिए आपका, ये क्या कहलाएगा, सराउंडिंग कहलाएगा। क्या कहलाएगा, सराउंडिंग। इस सिस्टम की जो दीवारें हैं, ये दीवार जो इसको हम कहते हैं सिस्टम जिससे ढका रहता है, उसको हम क्या कहते हैं, बाउंड्री कहते हैं, बाउंड्री, ठीक है ना। और सिस्टम और सराउंडिंग मिलके कहते हैं कि हम हमारा घर के बाहर का पूरा एरिया, तो उस पूरे को हम मिला के कहते हैं, हमारा सिस्टम और सराउंडिंग को मिला के कहते हैं हम क्या, यूनिवर्स, ठीक है ना। तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया कि सिस्टम जिसके ऊपर हमें स्टडी करनी हो, उस सिस्टम जो है उसके चारों ओर की जो दीवारें हैं, उसके चारों ओर की जो हमारी दीवारें हैं, तो वो क्या कहलाती हैं, वो हमारी कहलाती हैं बाउंड्री। जैसे आपको ग्रीन पेन से दिख रहा होगा कि ये चारों ओर की दीवारें क्या कहलाती हैं, ये बाउंड्री कहलाती हैं, ठीक है। सिस्टम के बाहर का, या जैसे हमने कहा था अभी रूम के, किसी भी रूम के बाहर का जितना भी जगह होती है वो हमारी क्या कहलाती है, सराउंडिंग। जैसे मैंने डॉटेड लाइन से दिखाया था ये रेड पेन से, तो ये हमारा क्या कहलाता है, ये पूरा का पूरा एरिया, ये सब क्या कहलाता है, हमारा सराउंडिंग कहलाता है। सिस्टम की बाहर की जितनी भी जगह है वो क्या कहलाती है, सराउंडिंग कहलाती है। सिस्टम और सराउंडिंग को अगर हम जोड़ दें, सिस्टम और सराउंडिंग को मिला के क्या बनता है, वो बनता है हमारा यूनिवर्स, ठीक है ना। जैसा कि हम कह सकते हैं कि ये सिस्टम और सराउंडिंग, बाउंड्री और यूनिवर्स, चार चीज़ें आपको याद रखनी है। और जैसे कि मैं आपको कह दूं कि कोई भी आपका गिलास है, ठीक है ना, इस गिलास में आपका पानी भर रहा है, तो आपके लिए सिस्टम क्या होगा, सराउंडिंग क्या होगी, बाउंड्री क्या होगी। तो देखिए इस गिलास में ये पानी भर रहा है, तो ये पानी क्या है, ये सिस्टम है। ये गिलास क्या है, बाउंड्री है, बाउंड्री, ठीक है ना। और इस गिलास के बाहर का जितना भी एरिया है वो क्या है, सराउंडिंग है, सराउंडिंग, ठीक है, सिंपल। अब एग्जाम्पल जैसे दूसरा मान लीजिए, मैं आपको दे के बताता हूँ कि आप कुकर में, आपके कुकर होता है घर पे, तो कुकर में जो है दाल रखी है, तो आपकी जो दाल है वो क्या है, सिस्टम है। कुकर है, क्या है, बाउंड्री है, और बाउंड्री के बाहर का जितना भी एरिया वो क्या है, सब सराउंडिंग है। ओके, सिंपल, पता चल गई सिस्टम, सराउंडिंग और बाउंड्री और यूनिवर्स क्या होता है। अब देखिए, जैसे कि मैंने बताया ये टब है, टब में अंदर क्या है, पानी भरा हुआ है। टब में क्या है, पानी भरा हुआ है, तो ये पानी आपके लिए क्या कहलाएगा, ये पानी आपके लिए कहलाएगा सिस्टम। ये टब की जो बाउंड्री है, टब जो है हमारा, टब के चारों ओर की प्लास्टिक की जो दीवार है, तो वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है हमारी बाउंड्री। और इस पूरे के सिस्टम और सिस्टम और बाउंड्री, मतलब बाउंड्री के बाहर का जितना भी एरिया है, बाउंड्री को हटा के बाउंड्री के बाहर का जितना भी एरिया है वो क्या सब कहलाता है, सराउंडिंग कहलाता है। ओके, अगला यूनिवर्स, जैसे मैंने आपको बताया कि यूनिवर्स जो है सिस्टम और सराउंडिंग को अगर हम जोड़ दें तो वो हमारा क्या बनता है, यूनिवर्स बनता है। ठीक है, बाउंड्री, बाउंड्री मैंने क्या बताई कि सिंपल याद रखिए, बाउंड्री जो होती है सेपरेट सिस्टम एंड सराउंडिंग, यानी कि सिस्टम को सराउंडिंग से अलग करना, यानी कि सिस्टम को सराउंडिंग से अगर हमें अलग करना है तो हम बाउंड्री से करते हैं। बाउंड्री होती है हमारी सिस्टम को सराउंडिंग से अलग करने के लिए। तीसरा सिस्टम क्या होता है, देखिए सिस्टम की परिभाषा है क्वांटिटी ऑफ मैटर, ये जिस क्वांटिटी ऑफ मैटर मतलब कि पदार्थ की जिस मात्रा, कोई भी पदार्थ की मात्रा है, क्वांटिटी होगी कुछ ना कुछ सिस्टम के अंदर, तो उस सिस्टम की जिस जगह पे हम स्टडी करते हैं, we are selected for study, जिस चीज़ को हम स्टडी करने के लिए सिलेक्ट करते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, सिस्टम कहलाता है। ठीक है, surrounding all things outer the system, system के बाहर की जितनी भी चीज़ें हैं वो सब क्या कहलाती हैं, सराउंडिंग कहलाती हैं। देखिए थर्मोडायनेमिक सिस्टम में कुछ ना कुछ प्रेशर होगा, कुछ ना कुछ टेम्परेचर होगा, कुछ वॉल्यूम भी होगा, कुछ डेंसिटी भी होगी, मतलब कुछ ना कुछ थर्मोडायनेमिक्स प्रॉपर्टीज़ उसमें ज़रूर होंगी। ओके ना, थर्मोडायनेमिक सिस्टम की एक, एक अलग थर्मोडायनेमिक सिस्टम की एक अलग थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी होती है। ठीक है ना, अब देखिए टाइप्स आते हैं, थर्मोडायनेमिक्स कितने टाइप्स के होते हैं, तो थर्मोडायनेमिक्स जो है तीन टाइप्स के होते हैं, ओपन, क्लोज सिस्टम और आइसोलेटेड सिस्टम। तो देखिए ओपन सिस्टम क्या होता है आपका, सिंपली याद रखिए कि ओपन सिस्टम जो होता है जिसमें से हमारा मास भी फ्लो हो जाए और हमारा एनर्जी भी फ्लो हो जाए। ठीक है, क्लोज सिस्टम जिसमें हमारा मास फ्लो नहीं होता बट एनर्जी फ्लो हो जाती है, और आइसोलेटेड सिस्टम जिसमें हमारा एनर्जी ना फ्लो हो और ना ही मास फ्लो हो। किस तरीके से देखिए, ओपन सिस्टम मैं कहता हूँ, मैंने बताया जैसे कि example all mechanical devices, all mechanical devices जो हैं ओपन सिस्टम में आती हैं, और क्लोज में आती हैं सिलेंडर पिस्टन, और आइसोलेटेड में आती है थर्मस और यूनिवर्स। ठीक है, यूनिवर्स।
अब देखिए कि ये हमारा किस तरीके से होता है ओपन का, ओपन सिस्टम किस तरीके से होता है। जैसे मैंने एक आपको एग्जांपल देता हूँ कि आपके पास एक बॉटल है, एक बॉटल है, वो दोनों ओर से खुली हुई है, ठीक है, वो दोनों ओर से खुली हुई है, जिसमें से मांस आ रहा है और मांस जा भी रहा है। बोतल में पानी रुकेगा नहीं तो मांस चला जाएगा। तो ये किस टाइप का सिस्टम है? ओपन सिस्टम है, जिसमें मास का भी ट्रांसफ़र हो जाए और एनर्जी का भी ट्रांसफ़र हो जाए। यहाँ से एनर्जी भी ट्रांसफ़र हो सकती है, ठीक है ना। और क्लोज सिस्टम पे बात आ जाइए, क्लोज सिस्टम क्या होता है? क्लोज, मैं कहता हूँ एक बंद बोतल है, ठीक है, एक बंद बोतल है, इसमें हमने मांस का कोई भी पानी भर दिया तो इसमें क्या है, मांस फिक्स ही तो है, मांस थोड़ा ना ट्रांसफ़र हो रहा है, बट इसमें से एनर्जी ट्रांसफ़र हो सकती है, एनर्जी ट्रांसफ़र हो सकती है। कैसे? मान लीजिए ठंडा पानी भर रहा है तो ठंडा पानी जो धीरे धीरे गर्म हो जाएगा, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा, रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा, तो क्या है, एनर्जी का ट्रांसफ़र ही तो है वहाँ पे। तो क्लोज सिस्टम में से एनर्जी का ट्रांसफ़र हो सकता है। ओके, तो आपको एग्जांपल जैसे मैंने बताई दिए कि आइसोलेटेड सिस्टम में से ना तो मास ट्रांसफ़र ना एनर्जी ट्रांसफ़र। ओके, तो देखिए ऑल सिस्टम जो हमारे ओपन सिस्टम होते हैं वो जितने भी मैकेनिकल डिवाइसेज हैं हमारे वो सारे के सारे ओपन सिस्टम में आते हैं, ठीक है। और क्लोज सिस्टम में हमारा सिलेंडर पिस्टन असेंबली, कंडेंसर हो गया, ये सब। आइसोलेट सिस्टम में आता है हमारा थर्मल, वो सॉरी थर्मस और यूनिवर्स। ओके, अब देखिए किस तरीके से होता है ओपन सिस्टम। ओपन सिस्टम को दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसको हम कहते हैं कंट्रोल वॉल्यूम, ठीक है, इस चीज़ को याद रखें, ओपन सिस्टम को कंट्रोल वॉल्यूम के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या होता है कि हमारा वॉल्यूम को हम फिर कंट्रोल में रखते हैं, मतलब वॉल्यूम को कंट्रोल रखते हैं कि वॉल्यूम हमारा उतना का उतना ही रहे, जिसमें हमारा मास का भी ट्रांसफ़र हो जाए। ये सिस्टम है, इसका कुछ ना कुछ वॉल्यूम होगा, इसका कुछ ना कुछ वॉल्यूम होगा, इसमें से हमारा मास भी ट्रांसफ़र हो जाए, एनर्जी भी ट्रांसफ़र हो जाए, N mass in energy in, mass out energy out, but volume change ना हो, वॉल्यूम उसका बदलेगा नहीं, सिस्टम का वॉल्यूम चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। इसी तरीके से ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल देख लीजिए कि ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल है पंप और नोज़ल, जैसे मैंने बताया मैकेनिकल डिवाइसेज हैं दोनों। तो इसमें क्या है, मास यहाँ से आता है, यहाँ से निकल जाता है, तो ये क्या है, एक तरीके का ओपन सिस्टम है। ओके, नोज़ल मास आता है, यहाँ से मास निकल जाता है, वेलोसिटी बढ़ जाती है यहाँ पे, नोज़ल वेलोसिटी को बढ़ाता है और पंप जो है प्रेशर को बढ़ाता है, इस चीज़ को याद रखें। अब देखिए क्लोज सिस्टम का एग्जाम्पल, क्लोज सिस्टम का एग्जाम्पल है प्रेशर कुकर। किस, क्यों प्रेशर कुकर क्यों? आप लोग सोचेंगे कि प्रेशर कुकर में तो दाल हमारी बनती है, दाल को हम डालते हैं निकालते हैं, मास ट्रांसफ़र हो रहा है, लेकिन नहीं, क्यों नहीं होता? देखिए बस इस चीज़ को याद रखें, ड्यूरिंग प्रोसेस, ये वर्ड बहुत मेन है। क्यों? क्योंकि हमें बस याद रखना है कि जो काम हमें चाहिए, हमें जो काम करना है, क्या काम करना है हमें कुकर से, हमें दाल बनानी है। तो दाल को कुकर के ऊपर रखेंगे और दाल को जब कुकर के ऊपर रख के, वो सॉरी, दाल को जब कुक उस, उसमें रख के, गैस पे रख के जब हम गर्म करेंगे, हीट देंगे, तो वो क्या होता है, उस टाइम कुकर हमारा बंद होता है। और जब बंद होता है तो close is cooker, cooker is closed, mass not go, मतलब मास जो है ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, मास तो वहाँ पे फिक्स है, बट एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाती है। जैसे कहते हैं ना सीटी बज गई, तो वो एनर्जी ट्रांसफ़र ही तो हो रही है, गैस ही तो बाहर निकल रही है उसकी, तो वो क्या है वहाँ पे एनर्जी का ट्रांसफ़र हो जाता है, बट मास का ट्रांसफ़र नहीं होता, इसीलिए कुकर जो है एक क्लोज सिस्टम है। ओके, अब देखिए कि क्लोज सिस्टम को हम किस नाम से जानते हैं। क्लोज सिस्टम को हम जानते हैं कंट्रोल मास के नाम से। जैसे ओपन सिस्टम को कंट्रोल वॉल्यूम के नाम से जानते थे, इसीलिए इसको जानते हैं कंट्रोल मास के नाम से, क्योंकि यहाँ पे हमारा मास कंट्रोल में रहता है, इसको मास को चेंज नहीं करते हम, ठीक है ना। तो इसका एक एग्जाम्पल है कंडेंसर। कंडेंसर देखिए किस तरीके से होता है। आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पे भी तो वाटर आ रहा है जा रहा है, तो देखिए कंडेंसर में क्या होता है, हमारा डिजायर्ड इफेक्ट क्या है, कंडेंसर का काम हीट ट्रांसफ़र करना, because our desired effect only heat transfer, हमें सिर्फ हीट ट्रांसफ़र करानी है। तो देखिए कि ये हमारा कंडेंसर, यहाँ से वाटर गया और यहाँ से आउट हो जाता है, ठीक है। हीट हमारी सिस्टम, सिस्टम के द्वारा या हमारी जो साइकिल है, साइकिल में जिसमें चल रहा है, तो उससे हमको, हम, हमें हीट मिलती है कंडेंसर को। तो जब कंडेंसर को हीट मिलती है तो वाटर सिर्फ क्या होता है, पानी, ठंडा पानी आता है और गर्म होके निकल जाता है। तो वाटर का जो फेस चेंज नहीं हो रहा है यहाँ पे, सिर्फ वो हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, यानी कि हीट ट्रांसफ़र तो हो रहा है लेकिन मास ट्रांसफ़र नहीं हो रहा। मास तो जितना आ रहा है, जितना पानी आएगा उतना निकल जाएगा, तो मास ट्रांसफ़र तो हो नहीं रहा, ठीक है ना। तो कंडेंसर जो है किस में आता है हमारा, क्लोज सिस्टम में। ओके, अब देखिए आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम का एग्जांपल है यूनिवर्स और थर्मस। यूनिवर्स को हम ब्रह्मांड कहते हैं, सिंपल आप लोग जानते होंगे, और थर्मस आप लोगों ने देखा है, यहाँ पे हमने चाय रख दी, थर्मस में चाय रखते हैं नॉर्मल, तो चाय जब रखते हैं तो ना तो चाय कहीं जाती है, यानी कि मास ट्रांसफ़र नहीं होता, ठीक है। दूसरा एनर्जी भी ट्रांसफ़र नहीं होती, कहते हैं ना थर्मस में चाय रख दो तो गर्म की गर्म बनी रहती है, तो वो एनर्जी भी ट्रांसफ़र नहीं करती, एनर्जी एक तरीके से हीट ही तो है, तो एनर्जी भी ट्रांसफ़र नहीं होती, तो नो हीट ट्रांसफ़र, क्योंकि यहाँ से कोई हीट ट्रांसफ़र नहीं हो रही। तो आइसोलेटेड सिस्टम कैसा होता है, जिसमें से ना तो हीट ट्रांसफ़र हो, ठीक है ना। Thank you so much. अगर आपको चैनल पसंद आया हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अगर नेक्स्ट टॉपिक मैं जो है बताऊंगा आप लोगों को थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ के ऊपर।